बच्चों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel StudyOn. सो बच्चों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको एडग्रेड अभ्यास पुस्तिका के अंतर्गत कक्षा 7वीं का आपका जो सब्जेक्ट है बच्चों सोशल साइंस में सामाजिक विज्ञान, उसका आपका दूसरा अध्याय है नए राजा और उनके राज्य। तो बच्चों, इस अध्याय के सभी प्रश्नों के उत्तर इस वीडियो में आपको मिलेंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। साथ ही साथ इससे पहले के एक अध्याय का सॉल्यूशन अपलोड है, साथ ही आपके अंग्रेजी विषय का और आपके संस्कृत विषय का पूरा का पूरा सॉल्यूशन बच्चों बुक का पूरा चैनल पर अपलोड हो चुका है। सो आपने नहीं देखा तो चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो देखिए प्रश्न एक है आपका, इसमें 7वीं शताब्दी के प्रारंभ में राजाओं ने अपने सामंत के रूप में किन्हें मान्यता प्रदान की गई थी? तो इसका उत्तर आपको लिखना है बच्चों, 7वीं शताब्दी के मध्य प्रारंभ में राजाओं ने अपने सामंत के रूप में बड़े भूस्वामी और योद्धा सरकार को मान्यता प्रदान की थी। इसका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए आपको आगे वीडियो को रोककर बच्चों आंसर आपको लिखते जा रहा है। दूसरा प्रश्न है आपका कि चालुक्य राजाओं को हराकर दंती दुर्ग द्वारा किए गए अनुष्ठान का विवरण कीजिए। तो आपको लिखना है उत्तर में 8वीं सदी के मध्य में चालुक्य राजाओं को हराकर दंती दुर्ग द्वारा हिरण्यगर्भ नामक एक अनुष्ठान किया गया। इस तरीके से आपका उत्तर हो जाएगा बच्चों। इसके बाद देखिए आपका तीसरा प्रश्न है कि राजाओं द्वारा एकत्रित संसाधनों का उपयोग क्या उपयोग किया जाता था? तो उत्तर लिखना है आपको, राजाओं द्वारा एकत्रित संसाधन का एक हिस्सा त्यागने के लिए या फिर बाध्य किया जाता था, कभी-कभी इससे को जो है लगान मानकर वसूल किया जाता था। इसका उत्तर आपको लिख लेना है। इसके बाद देखिए आगे आपका चौथा प्रश्न है कि कल्हण द्वारा कश्मीर के राजाओं का इतिहास लिखने के लिए कौन किन स्रोतों का उपयोग किया गया? तो उत्तर लिखना है बच्चों आपको, कल्हण द्वारा कश्मीर के राजाओं का इतिहास लिखने के लिए शिलालेखों, दस्तावेजों, प्रत्यक्षदर्शियों आदि का उपयोग किया गया। इसका उत्तर आपको लिख लेना है। इसके बाद देखिए आपका आगे बढ़ेंगे तो आपका पांचवा प्रश्न है बच्चों, गंगा घाटी के कन्नौज नगर को लेकर किस वंश के शासकों के बीच लंबे समय तक संघर्ष होता रहा और क्यों? तो देखिए आपको लिखना है उत्तर में, गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पाल वंश के शासक सदियों तक कन्नौज के ऊपर नियंत्रण को लेकर आपस में लड़ते रहे। ये इसका आपका उत्तर हो जाएगा। मीन्स आपका जो दो शासक है, गुर्जर प्रतिहार के राष्ट्रकूट और पाल वंश के शासक जो है ये कन्नौज को, को लेकर जो है लड़ते रहे। इसके बाद देखिए आपका छठवां प्रश्न है इसमें कि गजनी के सुल्तान महमूद का नियंत्रण किन क्षेत्रों तक था? तो इसका उत्तर आपको लिखना है बच्चों, गजनी के सुल्तान महमूद का नियंत्रण विस्तार मध्य एशिया के भागों, ईरान और उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी हिस्से तक था। ये इसका आपका उत्तर हो जाएगा। आपको वीडियो को रोककर बच्चों दोनों प्रश्नों का उत्तर लिख लेना है। इसके बाद देखिए सातवां प्रश्न है कि चोल वंश द्वारा किस प्रकार सत्ता प्राप्त की गई? तो इसका उत्तर आपको लिखना है बच्चों, चोल वंश ने पड़ोसी राज्यों को हराकर और उसका राज्य अपने क्षेत्रफल तथा शक्ति में मिलाकर सत्ता प्राप्त की। इसका आपका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए आपका आठवां प्रश्न है इसमें कि चोल राजाओं के समय विकसित स्थापत्य एवं मूर्तिकला की विशेषताएं लिखिए। तो उत्तर आपको लिखना है बच्चों, चोल राजाओं के समय विशिष्ट रूप से कांस्य की प्रतिमा बनाई गई जाती थी। ज़्यादातर प्रतिमाएं तो देवी देवताओं की होती थी, लेकिन कुछ प्रतिमाएं भक्तों की भी बनाई जाती थी। आपका इसका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए आठवां नौवां प्रश्न है आपका इसमें कि चोल राजाओं के समय जो है कृषि एवं सिंचाई की क्या व्यवस्था थी? तो उत्तर आपको लिखना है बच्चों, चोल राजाओं के समय कृषि में कुछ विकास हुआ था। उस समय विशेषतः चावल की खेती के लिए आवश्यक आर्द्रता मिलती थी। इसका आपका उत्तर लिख लेना है। इसके बाद देखिए आगे आगे आपका दसवां प्रश्न है कि चोलकालीन प्रशासन व्यवस्था की प्रमुख विशेषताएं लिखिए। तो आपको चोलकालीन प्रशासन की विशेषताएं लिखनी है। तो उत्तर आपको लिखना है बच्चों, चोलकालीन प्रशासन व्यवस्था में बस्तियों को ऊर कहा जाता था। वेल्लाल जाति के धनिन किसानों को केंद्रीय सरकार की देखरेख में नाडु के कामकाज में अच्छा खासा नियंत्रण हासिल था। उनमें से कई धनी भूस्वामी को चोल राजाओं ने सम्मान के रूप में कई पुरस्कार प्रदान किए थे। इस समय सिंचित खेती बहुत समृद्ध हो गई थी। ये आपका इसका उत्तर हो जाएगा बच्चों। आपको वीडियो को रोक कर पूरा उत्तर यहाँ पर लिखना है। इसके बाद देखिए आगे आपका, तो आगे आपका देखिए नेक्स्ट लेसन है बच्चों। नेक्स्ट लेसन आपका अध्याय तीन, दिल्ली के सुल्तान। तो ये लेसन हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। सो अभी की वीडियो में बच्चों फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और कौन से सब्जेक्ट का आपको सॉल्यूशन चाहिए कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके ज़रूर बताएं।